हेलो फ्रेंड्स नमस्कार आज हम बनाएंगे करेले के कोफ्ता करिए ये करेले हैं इनको हम छील कर नमक लगाकर और 10-15 मिनेट के लिए रख देंगे करेले के इस तरह से करेले को छील लेंगे इसका ज्यादा छील का नहीं उतारेंगे बस उपर उपर से थोड़ा छील का इसका उतारेंगे और इसका जो ही छिलका है इसे फैकेंगे नहीं आपकी मर्जी हो तो डाले ना मर्जी हो तो ना डाले हमने फैका नहीं है अब हम इसके उपर नमक लगाएंगे इस तरह से इसमें टिकड़कर ऐसे नमक लगाकर दस मिनित पंदरा मिनित के लिए रख देंगे कम हो जाएगा और नमक डाल देंगे और इसको भी ऐसे मिलाके रख देंगे इस तरह इसमें नमक लगाकर दस मिनिट के लिए रख देंगे और इसमें भी नमक डाल दिया है, नमक डालके इसको भी रख देंगे, इससे कड़वापन खतन हो जाएगा देखिए, यह हमने नमक लगाकर रखे हुए करेले थे, अब हमने अच्छी तरह पानी से धोलिये हैं, अभी इसमें से बीज नहीं निकाले हैं, यह करेले का छिलका हमने नहीं फैका है, इसे भी धोलिया है अच्छी तरह से, और यह करेले भी सारे हमने धोलिये हैं, अब इसम से बीच में चीरा लगाएंगे और चम्मच की मदद से या जैसे भी आप चाहें इसके अंदर से ये बीज निकाल देंगे सारे बीज निकाल देंगे इस तरे सारे करेलों को ऐसे ही कर लिए अंदर से समय करे दो लेखा से दिए बीज़ ईवार को बाठगे लाएंगे इसके वाएंगे सारे करें ये सी, सारे को राटे हैं अंदर से भीज आप झाल राटे करेंगे लीज़ से अंदर मेहें से इसका सारा मसाला हमने अंदर का भीज वगेरा करेलों में से निकाल लिया है अब इसका मसाला बनाएंगे इसके लिए हमने ये पनीर लिया है इस पनीर को मैश कर लेंगे अब ग्रेब भी कर सकते हैं पनीर को हमने मैश कया इसमें चल्टाइब लिए स्वादा नूसार नमक डालेंगे, नमक कम डालेंगे क्योंकि पहले हमने नमक लगा के उसमें रखा था तो उससे थोड़ा खारापन रहता है और प्यूरी में भी बल्ग, थोड़ी हल्दी, थोड़ा धनिया, ताल मेरिच, संफ, थोड़ा अम्चूर, थोड़ा जर्म मसाला, दो कटी हरी मिर्ची, थोड़ा हरा धनिया, इन सब को मिला लेगे, आप चाहें तो खाली पनीर भरें करेले के अंदर, और चाहें तो इसमें यह जो करेले में से छिलका निकला है, इसे हमें नमक लगा के धोया हुआ है, इसे भी थोड़ा सा मिला सकते है, इस तरह से सारे मसाले मिक्स करने के बाद इसमें हम इसे भरेंगे, सभी करेलों को किसी तरह बर लेंगे, इस तरह से यह देखिए, हमने सारे करेले मसाले से बर कर तैयार कर लिए, अब यह टेबल स्पून, तीन चम्मच मेंदा है और तीन चम्मच बेशन लिया है, इसमें हम थोड़ा लाल मिर्ची पाउडर, स्वादनुसा थोड़ा नमक, निलाकत इसका गोल बनाएगे, थोड़ा थोड़ा पानी डालके इसका पकोडी जैसा गोल बनावेगे, इस तरह से इसका गोल बना लेगे, इधार हमने अब यह गैस पर तेल गरम हो गया है, इसके अंदर हम इस करेले को लपेट के गोल में डालेंगे, बस इसको इस तरह से बदल कर शेख लेंगे, इलादा नहीं शेखेंगे, थोड़ा साथ बेशन पक जाए, उपर मेंदा और बेशन इतना ही शेखेंगे, और सिखने के बाद, निकाल, अभी देज गरम में रखा है, मैं डालेंगे, जीरा, तरिस पता, तो तेज पता, चाहर पांच लोग, बोहरी लाइची, त्याज, त्याज थोड़ी, दिनी बढ़ी है, इसमे आम डलेंगे, उचामा को, हमने तमाटर और प्याज शिख चुका है, अमने ये दई है, इसमे पता है, इसमें रखाएं प्याज, त्याज, शिख चुका है, में खल्डी, मिर्ची, धनिया, सौफ और गरम मसाल, ठोड़ा, पाब में गरम मसाला और डालेंगे, ये डाल, अब ये इसे सेखना है, जब तक कि इसका ओल सेप्रेट नी हो जाए, कि आए, मसाला और इल में आती खुड़ा है, मसाला और टाल ये अए, बशे हैं, अमने नमक पहले नहीं चाला ये अब ये, मैं पूरा नमक ओर दिए है, अब फिन हमीचाना के खाले जोड़ा है करें दालने के बाद इसमें पोड़ा पानी करेंगे यह कट्टोरी के करी पानी है और इसमें कुबाल आने पर यह जो हमने करी ले कोपते रखें इनको एकिक करके इसमें डाल देंगे करी लेके और इसको ऐसे बदल कर दस से पंदरा मिनिट के लिए इसका रस इनके अंदर जाए इतना इसमें कुबाल लोना है अब इसमें थोड़ा गरम मसाला थोड़ा हरा दुनिया और येलो करेले कोपते तईयादे कर दोड़ाए कर देंगे कर दोड़ादे प्रषबादे कर दोड़ादे कर दो कर दो झाल झाल